नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। कुछ दिन पहले खबर आई थी कि वॉर 2 का डायरेक्शन करने के लिए यशराज फिल्म्स ने अयान मुखर्जी को अप्रोच किया है। उन्हें सिद्धार्थ आनंद की जगह लिया गया। रिपोर्ट्स की माने तो उन्हें इस फिल्म के लिए तकरीबन 32 करोड़ की मोटी रकम दी जा रही है। इसी बीच खबर ये भी है कि अयान का वॉर 2 में काम करना करण जौहर को रास नहीं आया। रिपोर्ट्स की माने तो करण इस बात से काफी नाराज हैं कि अयान ने ब्रह्मास्त्र के सीक्वल को बीच में छोड़कर यशराज फिल्म के साथ हाथ मिला लिया। रिपोर्ट्स की माने तो अयान ने डायरेक्टर की फीस के तौर पर 32 करोड़ लेकर कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लिया है। वो इसी महीने से फिल्म के प्री प्रोडक्शन का काम शुरू करने वाले हैं। नवंबर 2023 तक फिल्म की शूटिंग भी स्टार्ट हो जाएगी। ऋतिक रोशन स्टारर ये फिल्म 2024 के अंत या 2025 के शुरुआत में रिलीज होगी। वार के पहले पार्ट को सिद्धार्थ आनंद ने डायरेक्ट किया था, लेकिन उन्हें यशराज फिल्म ने अब दूसरी फिल्म की जिम्मेदारी दे दी है। एक रिपोर्ट के मुताबिक करण जौहर चाहते थे कि अयान पहले ब्रह्मास्त्र के सीक्वल पर काम करे, उसके बाद वॉर 2 की मेकिंग स्टार्ट करे। करण इस बात से खासे नाराज हैं कि अयान ने ब्रह्मास्त्र के सीक्वल को मझधार में छोड़ दिया। जो कॉन्ट्रैक्ट था उसके हिसाब से अयान को पहले ब्रह्मास्त्र 2 में काम करना था, क्योंकि करण जौहर ने इस प्रोजेक्ट में 100 करोड़ से अधिक का इन्वेस्टमेंट किया है। हालांकि कुछ दिन पहले अयान ने एक स्टेटमेंट जारी कर कहा था कि वो ब्रह्मास्त्र के सीक्वल को बनाने में ज्यादा समय नहीं लगाएंगे। फिल्म के पहले पार्ट को बनाने में लगभग 10 सालों का समय लगा था। अयान का कहना है कि अगर वो इतना ज्यादा समय लगाएंगे तो उनकी फिल्म देखने कोई नहीं आएगा। वार का बजट तकरीबन 200 करोड़ बताया जा रहा है। ये यशराज स्पाई यूनिवर्स की छठी फिल्म है। इससे पहले पठान, वार और टाइगर जिंदा है जैसी फिल्में पहले ही इस स्पाई यूनिवर्स का हिस्सा हो चुकी है।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।